sinhasan battisi की सातवीं कहानी, कौमुदी पुतली की कथा। राजा भोज सातवें दिन फिर दरबार पहुंचकर सिंहासन की तरफ बढ़ने लगे। तभी सातवीं पुतली कौमुदी ने राजा से कहा, यहाँ बैठने की जिद छोड़ दो, इस पर सिर्फ raja vikramaditya जैसा गुणवान ही बैठ सकता है। राजा के गुणों को बताने के लिए सातवीं पुतली ने एक कहानी सुनानी शुरू की। एक दिन raja vikramaditya अपने कमरे में सो रहे थे। आधी रात में उन्हें रोने की आवाज सुनाई दी। इस आवाज को सुनकर राजा बाहर निकले। जैसे ही वह क्षिप्रा के तट पर पहुंचे तो उन्होंने देखा कि एक महिला जोर जोर से रो रही है। वो उससे उसके रोने का कारण पूछने लगे। तब महिला ने बताया कि वो चोर की पत्नी है और राजा ने उसे पेड़ से उल्टा लटका दिया है। राजा ने पूछा, तो क्या तुम्हें इस सजा से कोई परेशानी है? उसने कहा, सजा के फैसले से कोई परेशानी नहीं है, लेकिन यह बात बुरी लग रही है कि मेरा पति भूखा प्यासा उल्टा लटका हुआ है। इतना सुनकर राजा ने झट से पूछ लिया कि उसने अब तक उसे कुछ खिलाया पिलाया क्यों नहीं। तब उसने कहा, वो बहुत ऊंचाई पर लटका हुआ है और मैं किसी की मदद के बिना उस तक खाना नहीं पहुंचा सकती हूँ। तब vikramaditya ने कहा, चलो मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ। यह सब सुनकर महिला बहुत खुश हुई। वो महिला उस व्यक्ति की पत्नी नहीं बल्कि एक भूत थी जो उस लटके हुए शख्स को खाना चाहती थी। उसने raja vikramaditya के साथ वहां पहुंचकर उस इंसान को खा लिया। भूख मिटते ही उसने राजा से मनचाहा वरदान मांगने को कहा। तब नरेश vikramaditya ने उससे अन्नपूर्णा पात्र मांगते हुए कहा कि इससे उनकी प्रजा का भला होगा। इस वरदान को सुनने के बाद उस राक्षसी ने कहा कि अन्नपूर्णा पात्र देना उसके बस में नहीं है, लेकिन वो अपनी बहन को कहकर उसे दिला सकती है। वह राक्षसी अपनी बहन के पास पहुंची और सारी बात बताते हुए उससे अन्नपूर्णा पात्र मांगा। उसकी बहन ने खुशी खुशी वह पात्र raja vikramaditya को दे दिया। उस पात्र को लेकर राजा आगे बढ़ ही रहे थे कि उन्हें एक ब्राह्मण रास्ते में भूख से तड़पता हुआ दिखाई दिया। उसने कहा, हे राजन, मैंने बहुत दिनों से कुछ खाया नहीं है, मुझे जल्दी से कुछ खिला दो। राजा ने तुरंत अन्नपूर्णा पात्र से भोजन मांगा और ब्राह्मण को खिला दिया। भोजन खिलाने के बाद राजा ने ब्राह्मण से दक्षिणा मांगने को कहा। ब्राह्मण ने राजा से वह पात्र मांग लिया और कहा कि इसकी मदद से वो कभी भूखा नहीं रहेगा। राजा ने बिना किसी झिझक के उसे तुरंत पात्र दे दिया और राजमहल की ओर आगे बढ़ गए। इतनी कहानी सुनाते ही सातवीं पुतली उड़ गई। यह सब सुनकर राजा भोज सोच में पड़ गए। उन्होंने मन में सोचा कि अब यहाँ बैठने का कोई और उपाय सोचना पड़ेगा। कहानी से सीख।
निस्वार्थ भाव से सभी की मदद करनी चाहिए, दूसरों के लिए अच्छा सोचने वाले के साथ अच्छा ही होता है। आगे की कहानी दूसरी वीडियो में देखेंगे। ऐसी ही मजेदार वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।